आजले के जिला परिशद सभागार में पत्रकार संगठन N.U.J.I की आम बैठक एवा मिलन समारों का हुआ आयोजन इस बैठक में साल भर के आयोजनों एवा म पत्रकारों की हित में लिये गए निर्नयों पर चर्चा हुई वही संगठन के महासचेव राकेश कुमार सेंग ने आगामी कारिक्रम एवा म संगठन को कैसे मजबूती प्रदान की जाए इस बात पर भी सदस्यों से राय ली और कहा कि छप्रा के पत्रकारों के हित में अगर राश्ट्रिय मीडिया संगठन AISM JW पत्रकारों के सुरक्षा एवं संगठित करने की कारे करती गई वैसे संगठनों का हम सभी पत्रकार स्वागत करते हैं वही आज की बैठक वरिष्ट्ट पत्रकार राजीव रंजन श्रीवास्तव की अध्यक्षिता में की गई वही आज की इस बैठक में जिले भर से लगबग सेक्ड़ों पत्रकारों ने हिस्सा लिया शप्रा से मनुरंजन पाठक की रिपोर्ट और जैसे वहां बैठने की जगह के लिए मिटिंग में जाने के लिए अधिकारियों के पास बैठने की जगह फुले करके वह विचार मिमर्स किया गया है और सबका निदान किया जाएगा एक संगठन और अर्लानी की बात हुई है उसके भी चर्चा आगमी होना है तो वह जो नई संगठन की बात हो रही है उसको पहले पहले वरिया से फेलिफाई कर लिया जाएगा उसको और उसके बाद विचार किया जाएगा कितना वह पत्रकारों के हितकारी है क्या है प्रकारों का जो भी समस्या है उसको जान प्रतिनिदी के मार्यां से सदन में उठाना और जिसे शुरूप से प्रखंड अस्तर पर उन्हें बैठने की दिवस्ता कराना इसके लिए विस्तिव चर्ट्या की गई गई काभी प्रसास्नी पालु है है संगल अग्सांग की पालु है जिसे सवाहती यह बनी यह अस्था के लिए एक आवेदन अस्थानी प्रसा क्या जाएगा जिला इसके बिल्सा हो सभी सदस्यों के घित की बात को भी चाहिए सदस्यों के क्या परशाणी है उनका समधान के सहीओ के लिए कैसे आगे बढ़े इस पर किसी चर्चा हुई उसके बाद सभी सदस्यों के अन्मान पर अगामित 30 जन्वरी 2021 तर पूरे जिले में सदस्यों के अभियान चलाए जाएगा एक तीस जन्वारी एक तीस जन्वारी दो जाल बीस तक सदस्ता अभ्यान जलाए जाएगा जो भी सदस्य पत्रकार सदस्य अगर नेशनल यूनिया अफ जर्नलिस्ट के सदस्य बनना चाहते हैं तो वह अपना आवेदम हमारे यहां से दो आवेदम एक बितिन मिस्त्राजी है उनको आप दे सकते हैं और एक धनाजय सीम्त्रफ्र हैं यहां पस्तित हैं इनको खरव जाएगा दमधार निर्मान का भरोजा लालिस्टी T.M.T. बार्स हर निर्मान के लिए उपयोगत लालिस्टी T.M.T. बार्स रिष्टा मजबूती का